Tecno Pova 2 camera test and camera review. So आज स्पेशली मैं इस Tecno Pova 2 का एक camera test and review topic cover करूंगा। ये जो Tecno Pova 2 है बेसिकली दो वेरिएंट्स में अवेलेबल है, four G B RAM, sixty four G B storage, second है six G B RAM and one twenty eight G B का स्टोरेज। तो इसमें अगर आप इस स्मार्टफोन को परचेज़ करना चाहते हैं तो बेटर है कि आप सिक्स जी बी रैम वाले वेरिएंट के लिए जाए, because one thousand rupees additional है, लेकिन बेटर आपको एक तरीके से स्मूथनेस ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगा अगर आप एक ही डिवाइस को तीन से चार साल तक यूज़ करना चाहते हैं तो। और ये जो Tecno Pova 2 है ये आपको सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे कि अमेज़ॉन पर ही आपको अभी फ़िलहाल ये अवेलेबल मिलेगा, because ये नया स्मार्टफोन है। तो जो Tecno Pova 2 है इसमें जो डिस्प्ले आता है ये प्योरली 6.90 इंच का इसका डिस्प्ले है, मीन्स 1080 बाय 2460 पिक्सल्स के साथ में, जो कि फुल एच डी प्लस के साथ में है। एंड इसका पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी के साथ में मेरा अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। तो एक ही पॉइंट में मैं कहना चाहता हूँ कि कोई इसमें डाउट नहीं है कि इसका कैमरा क्वालिटी लो होगा। वेल, कई सारे ऐसे मैंने पिक्चर्स भी क्लिक किए हैं इसके कैमरा के थ्रू, तो जो मैं आपको वीडियो के एंड में शो करूँगा। तो जो ये Tecno Pova 2 है इसमें कैमरा आता है मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का, then उसके नीचे के दो कैमरा से टू टू मेगापिक्सल्स के, एंड then उसके बाद इसमें ए आई लेंस भी आता है जिसमें पिक्चर क्वालिटी फोकस मोड में आपको स्मूथनेस मिलेगा। और ये थोड़ा मुझे कन्वीनियंट लगा as compare to Infinix Note 10। Infinix Note 10 and Tecno Pova 2 को आप आपस में कंपेयर कर सकते हैं, because almost दोनों ही स्मार्टफोन एक दूसरे के कज़न ब्रदर हैं और ऑलमोस्ट सेम ही फीचर्स के साथ में अवेलेबल है। लेकिन स्पीडअप के मामले में एंड परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा सा इन्फिनिक्स नोट 10 ज़्यादा स्मूथ है as compare to this Tecno Pova 2, because उसमें प्रोसेसर ज़्यादा आता है कंपेयर टू this. इसमें जी एटी फाइव आता है और उसमें इन्फिनिक्स नोट 10 में जी। और ये जो स्मार्टफोन है आपको बेसिकली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अमेजोन पर ही अभी अवेलेबल मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं इसमें कैमरा की। तो यहाँ पर इसमें फ्रंट का जो कैमरा है वो आपको सिर्फ 8 मेगापिक्सल ज़्यादा मिलता है। मोस्टली स्मार्टफोन जो 12 से 13 हज़ार के रेंज में आता है उसमें फ्रंट कैमरा ऑलमोस्ट 16 मेगापिक्सल के रेंज में आता है, जहाँ तक मैंने नोटिस किया है। अब इवन इन्फिनिक्स नोट 10 में भी एट में सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, लेकिन इस Tecno Pova 2 में थोड़ा सा ये प्रॉब्लमेटिक लगा मुझे। लेकिन इसके इसमें जो कैमरा के मामले में जो फीचर्स अवेलेबल है वो थोड़ा एडवांस लेवल के फीचर्स अवेलेबल है जो मुझे इन्फिनिक्स नोट 10 में देखने को नहीं मिला।
सो गाइस, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट मैं ऐड करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, because जो भी आपके डाउट्स एंड क्वेश्चंस हैं आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं और इसके साथ साथ मुझे भी एक टॉपिक के लिए आइडिया मिलेगा तो जिसके रिलेटेड मैं फिर वीडियो कवर कर सकता हूँ, because जो आपका डाउट है वो, वो आपके साथ साथ और भी हज़ारों यूज़र्स के डाउट हो सकते हैं, तो आपके साथ साथ उनका भी क्वेरी सॉल्व होगा। तो ये जो इंस्टाग्राम का लिंक है मैंने वीडियो के डाउन साइड में दिया है, वहाँ पे जाके आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और कुछ भी क्वेश्चन आप इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली पूछ सकते हैं। तो पहली बात तो ये जो Tecno Pova 2 है ये डिवाइस थोड़ा सा हैवी लगता है, आ, तो ऊपर से इसका डिस्प्ले साइज बड़ा है, तो ऐसे में आपको वन हैंड से इसे कैरी करने में प्रॉब्लम होगा। लेकिन अगर आप एक गेमर पर्सन है या स्टूडेंट्स है, कॉलेज स्टूडेंट है, अगर आपका 25 के अंदर में एज है, तो ऐसे केसेस में आपको ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, because ये पहली बात तो अफोर्डेबल स्मार्टफोन है और उस पर से गेमिंग के मामले में बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। सो लेट्स अभी इसके कैमरा के बारे में चेक करते हैं। अगर आप इसके कैमरा के सेटिंग्स में जाएंगे तो टोटली इतने सारे इफेक्ट्स हैं एंड इसमें इतने सारे फीचर्स हैं जो इस कैमरा में के सेटिंग्स में मिलता है। तो फर्स्ट जैसे आप इसके कैमरा को ओपन करेंगे तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा शॉर्ट वीडियोस का, जिसमें आप शॉर्ट वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं। जस्ट आपको इस पर टैप करना है और उसके बाद आपका शॉर्ट वीडियो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, जिसमें आप इसको फास्ट फॉरवर्ड भी सेट कर सकते हैं। एंड इसके बाद ये टाइमर है यहाँ पर, जैसे आप इसे स्टॉप करेंगे आपका रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगा। और जैसे रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगा देन इसके बाद यहाँ पर आप इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं, जिससे कि इसके लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और इसके थ्रू आप इसमें इफेक्ट ऐड कर सकते हैं, which is more and more convenient. अब उसके बाद वीडियो के सेक्शंस में यहाँ पर इतना सारे ऑप्शन है जो अवेलेबल है। तो अभी मैं वीडियो के सेक्शन में मैंने टैप किया है, देन उसके बाद यहाँ पर सेवन ट्वेंटी पी पिक्सल्स आता है, टेन एटी पी आता है, देन उसके बाद टू के आता है। तो ये थोड़ा मुझे अच्छा लगा। टू के क्वालिटी इसमें मिलता है। इवन इन्फिनिक्स नोट टेन में भी टू के क्वालिटी आता है, जिससे कि पिक्चर क्वालिटी वीडियो रिकॉर्डिंग आपका बेटर होगा, लेकिन जो स्पेस है वो ज़्यादा कंज्यूम्ड होगा। उसके बाद ये अल्ट्रा स्टडी ऑन भी आता है एंड उसके बाद ये सारे इतने फीचर्स हैं जो आपको बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेंगे। ये एक और यूनिक फीचर है जो आपको बोके इफेक्ट के साथ में आता है, जिससे पिक्चर क्वालिटी थोड़ा क्रिस्टल आता है। एंड देन ये है वीडियो ब्यूटी ऑन, ये वीडियो की क्वालिटी को और ज़्यादा बेटर करने के लिए, इवन अगर आप नाइट मोड में भी रहेंगे तो आपको पिक्चर क्वालिटी बेटर मिलेगा इस वीडियो ब्यूटी ऑन को ऑन करने से। एंड देन ये नॉर्मल सा फ्लैश लाइट है। तो इसके सेटिंग्स में जाने के बाद ये से सारे के सारे इसके कैमरा के settings, so let me show you one by one. तो फर्स्ट है शटर साउंड, आई ऑटो फोकस, और इसमें ये सब नॉर्मल सी चीज़ें हैं जिसके बारे में आप ऑलरेडी अवेयर है।
यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करें तो आपको कैमरा का ऑप्शन यानी कि जो आपके डिवाइस का नेम है Tecno Pova 2 का वापस शो करे, तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। तो ऑटोमेटिकली जो वाटरमार्क है Tecno Pova 2 का, ये आपको वीडियो की रिकॉर्डिंग के टाइम पे शो हो जाएगा। अगर नहीं चाहिए तो आप इसको यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं, जो कि डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ऑफ ही रहता है। एंड then video quality में इतने सारी वीडियोस क्वालिटी यहाँ पर सपोर्ट्स करते हैं, तो इसे मैं टेन एटी पी करता हूँ। अगर आपको कुछ भी सेटिंग्स है, अगर आपके हाथों से कुछ भी सेटिंग्स अगर आपको चेंजेस हो जाती है तो इसे आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। अब लेट्स से इसका पिक्चर क्वालिटी एक बार चेक करते हैं। तो इसके लिए मैं कैमरा आई आई के ऑप्शन में जाऊँगा। तो फर्स्ट अभी मैं ए आई के ऑप्शन में हूँ और यहाँ पर ऑप्शन मैंने चूज़ किया है एच डी आर ए। तो लेट्स इस एयरफोन का एक पिक लेते हैं। तो पहली बात यहाँ पर ओके सो लेट्स या तो पहले इसका फोकसिंग चेक करते हैं। तो अभी इसको मैंने ये कैमरा के एकदम नज़दीक मिला है एंड you see जो बैकग्राउंड है वो एकदम प्रॉपर तरीके से और इजीली रिस्पॉन्स कर रहा है। नहीं तो मोस्टली के स्मार्टफोन्स में आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप उससे फोकस मोड पे करते हैं तो एकदम फ्रंट में लाते हैं तो जो फोकसिंग का रिस्पॉन्स है वो उसमें थोड़ा डिले मिलता है, लेकिन यहाँ पर ईजिली ये इसे कैप्चर कर रहा है और जैसे मैं इसे कैमरा के नज़दीक मिला रहा हूँ तो ऑटोमेटिकली ये बैकग्राउंड जो है वो पोर्ट्रेट मोड में शो हो रहा है। अभी यहाँ पर मैं इसे रिकॉर्ड कैमरा के सामने रखा हूँ इसलिए आपको शायद इतना क्लियरली नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं एकदम लाइव इसे ईजिली नोटिस कर पा रहा हूँ एंड पिक्चर क्वालिटी मुझे एकदम परफेक्ट लग रहा है। तो जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को इसने प्रॉपर तरीके से कैप्चर किया है, which is more and more important. So let's मैं एक पिक क्लिक करता हूँ। So now let's check. So you see, अब इसको मैं जूम करूँ, ये पूरा इसका मैक्स जूम है। मैक्स जूम में भी यहाँ पर जो पिक्चर का ब्लरनेस है वो बहुत ही कम मिल रहा है। मोस्टली केसेस में पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर बेटर है, मैं इतना ही कहना चाहूँगा। नहीं तो मैं मोस्टली और भी स्मार्टफोन्स का मैं रिव्यूज़ करता हूँ तो उनके केसेस में ऐसे कुछ सारे स्मार्टफोन्स है जो मैं यूज़ करता हूँ जिसमें जब भी मैं उसे फोकसिंग मोड पे कोई भी मूवमेंट को कैप्चर करता हूँ तो यहाँ पर एकदम फुल जूम करने के बाद ये जो पिक्चर का जो बॉर्डर वाला शेप है यहाँ पर ब्लरनेस देखने मिलता है, जो कि इस Tecno Pova 2 में मुझे बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रहा है। मिल रहा है बट ओनली 2 या 3% का ब्लरनेस है, लेकिन ये एकदम नॉर्मल है जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ओवरऑल ये पिक्चर क्वालिटी के मामले में मुझे बेटर लगा।
साथ ही मैं लेट्स मैं भी एक और एक फोटोग्राफ क्लिक करता हूँ। सो नाउ अभी मैं इस होल्डर को एक कैप्चर करता हूँ। अब यहाँ पर मैं इसको एकदम नियर बाय से लेके जाता हूँ तो जो फिर भी ये इजीली कैप्चर करा है, यू सी, एंड then उसके बाद ये लॉन्ग वे में। लेकिन यस, यहाँ पर अभी मैंने जब इसे नॉर्मल इस मेन ऑब्जेक्ट पे रखा तो यहाँ पर ये फोकसिंग का रिस्पॉन्स थोड़ा सा डिले लगा, बट यस जो रिस्पॉन्स कर रहा है ये प्रॉपर कर रहा है, बस थोड़ा सा डिले कर रहा है अभी इस केसेस में। So let's click the photo. तो ये पूरा मैक्स जूम है। सो पिक्चर क्वालिटी इसका बेटर है एंड इतना ज़रा मुझे ब्लरनेस यहाँ पर देखने को मिला, बट यस जो बैकग्राउंड है बैकग्राउंड को इसने प्रॉपर तरीके से ब्लर का इफेक्ट दिया है और पोर्ट्रेट इफेक्ट दिया है, विच इज़ वेरी गुड. साथ में अभी इसके बाद और भी इसमें ऑप्शन मिलता है ब्यूटीज़ के। तो ब्यूटीज़ के थ्रू अगर आप पिक्चर क्लिक करते हैं तो लेट्स मैं ब्यूटीज़ के अभी ये जो ऑप्शन ऑन है ब्यूटी का है। ओके, इसमें भी ऑलमोस्ट सेम ही मिल रहा है, लेकिन ब्यूटी इफेक्ट आपके लिए ज़्यादा यूजफुल होगा अगर आप नाइट मोड में आपको पिक्चर क्वालिटी थोड़ा बेटर चाहिए तो ऐसे में ये इफेक्ट ज़्यादा इफेक्ट होगा। सो, अभी ये है पोर्ट्रेट का, इसमें पोर्ट्रेट भी है। So let's check it out. So यहाँ पर थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो रहा है पोर्ट्रेट के ऑप्शंस में, तो पोर्ट्रेट में भी बेटर ही ऑप्शन मिल रहा है। एंड देन इसके बाद यहाँ पर भी सुपर नाइट का एक ऑप्शन है। सुपर नाइट में मोस्टली केसेस में आपको इतने सारे फीचर्स है जो यहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे, जैसे कि ultra H D, A R shorts, beauty, short videos. तो ये शॉर्ट वीडियोस का आपको ऑप्शन है। देन इसके बाद इसमें स्लो मोशन भी है, तो अगर आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं देन इसमें इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं ओवरऑल। तो यहाँ पर ये जो जितने भी सारे ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल है, इस ये सारे इसमें कवर नहीं हो पाएंगे, इसके लिए मुझे एक सेपरेट टॉपिक कवर करना होगा। तो अगर आपको इसके रिलेटेड डिफरेंट टाइप्स के टॉपिक चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं। अब यहाँ पर इस, इसकी पिक्चर क्वालिटी को और थोड़ा बेटर तरीके से बताने के लिए मैंने इसके थ्रू, कैमरा के थ्रू मैंने टोटली कई सारे फोटोग्राफ्स में क्लिक किए हैं, जो मैं आपको वीडियो के एंड में जरूर शो करेगा, तो उसे आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा, जिससे आपको पिक्चर क्वालिटी के मामले में थोड़ा और ज़्यादा एनालिसिस हो जाएगा कि अगर आप मॉर्निंग में, आफ्टरनून में एंड इवनिंग में, इवन नाइट के टाइम पे अगर आप फोटोग्राफ क्लिक करते हैं इस Tecno Pova 2 को लेकर, तो आपको उसमें कैसा रिजल्ट मिलेगा, पिक्चर क्वालिटी कैसा है। तो ऑलरेडी मैंने सारे फोटोग्राफ्स मैं आप यहाँ पर शो करूँगा।
सो गाइस, इस Tecno Pova 2 के कैमरा टेस्टिंग को लेकर और आप डिटेल में अगर आप इसके रिलेटेड टॉपिक चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, बिकॉज ज़्यादा कमेंट आएंगे तो ही मैं इसके हर एक डेप्थ और सारे के सारे जितने भी सारे इसके कैमरा के फीचर्स हैं उसके बारे में one by one topic cover करूंगा, बिकॉज अगर ज़्यादा रिक्वेस्ट आएंगे तो। यहाँ पर ये सब मैंने एक नॉर्मल सा बेसिक टाइप का सा Camera Test किया, जिसमें जो मतलब मेन चीज़ है हमारा कैमरा क्वालिटी, कि अगर आप इसके 48 मेगापिक्सल कैमरा का यूज़ करके अगर पिक्चर कैसा लेते हैं तो उसके केसेस में पिक्चर क्वालिटी आपको बेटर मिलेगा as compare to Infinix Note 10, because दोनों डिवाइसेस मेरे पास है और दोनों, दोनों डिवाइसेस के साथ मेरा अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, इसके बेसिस पर मैं आपको कह रहा हूँ that's is all about. But हर एक का अलग अलग ओपिनियन होता है, तो ये मेरा ओपिनियन है, इसके हिसाब से मैंने आपको कहा है। सो, कुछ भी क्वेश्चन है, कुछ भी डाउट्स है, आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। I hope you like this information. Thank you.